नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अरविंद और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल rvind SanGam। दोस्तों आज की इस वीडियो में चर्चा करने वाला हूं लेबर कार्ड के बारे में। जैसा कि आप सभी लेबर कार्ड के बारे में हूबहू जानते हैं, इसमें बताने की मुझे कोई ज़रूरत नहीं है। जैसा कि आप लेबर कार्ड के बारे में आप जानते हैं कि लेबर कार्ड को ऑनलाइन ही अप्लाई किया जाता है और शायद आप अप्लाई करना जानते भी होंगे। अगर आप अप्लाई करना नहीं जानते हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको वीडियो मिल जाएगा, आप लेबर कार्ड को अप्लाई करना सीख सकते हैं और साथ ही आप लेबर कार्ड को किस तरह से उसका स्टेटस चेक किया जाता है वो भी आप देखकर जान सकते हैं, किस प्रकार से स्टेटस का चेक किया जाता है। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि लेबर कार्ड में होने वाले रिक्वायर्ड documents कौन-कौन से दस्तावेज हैं जो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और वो दस्तावेज कौन-कौन से हैं जो इसमें लगने वाले हैं।
दोस्तों
कंप्लीट प्रोसेस मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं, तो प्लीज़ वीडियो को स्टार्ट से एंड तक देखिएगा, वीडियो को जरा सा भी स्किप ना करिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू कर लेते हैं। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट करो या अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ लाल बटन को दबाकर सब्सक्राइब कर लें और पास में आ रहे बेल आइकन को भी जरूर पर ऑल नोटिफिकेशन प्रेस करें ताकि फ्यूचर की आने वाली सारी इंपॉर्टेंट वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों लेबर कार्ड अप्लाई करते समय उसमें लगने वाले दस्तावेज कौन-कौन से हैं, जैसा कि आपको थंबनेल पर स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा। नंबर वन है आधार कार्ड और दूसरा है बैंक पासबुक और तीसरा है स्व घोषणा पत्र। दोस्तों जैसा कि मैं आपको बता दूं कि आधार कार्ड जो रहने वाला है, जिसका भी आप लेबर कार्ड बनाना चाहते हैं, जैसे अपना या अपने फैमिली मेंबर किसी का भी, तो उसके आधार कार्ड को जीरोक्स करा लेने, कहने का मतलब उसकी टू कॉपी या कहें फोटो कॉपी करवा लेना है और उसके ऊपर में पेन से लिख देना है स्व प्रमाणित और नीचे की तरफ में जिसका भी आप कर रहे हैं उसकी सिग्नेचर को हैंड राइटिंग से लिखना है। और दूसरा है bank passbook, same process bank passbook में भी रहने वाला है। बैंक पासबुक की भी फोटोकॉपी आपको करा लेनी है, उसमें ऊपर आपको स्वप्रमाणित लिखना है और नीचे की तरफ में सिग्नेचर कर देना है, हिंदी या इंग्लिश जिसमें भी सिग्नेचर करते हो। और तीसरा है स्व घोषणा पत्र, जैसा कि मैं आपको स्क्रीन पर दिखा देता हूँ स्व घोषणा पत्र क्या होता है और उसको आप कहाँ से डाउनलोड करेंगे, तो मैं आपको वो भी बता दूंगा कि आप कैसे डाउनलोड करेंगे। दोस्तों ये रहा श्रमिक पंजीयन हेतु स्व घोषणा प्रमाण पत्र। यहाँ पर कुछ इस प्रकार का ये फॉर्म होता है जिसको डाउनलोड करने के लिए मैं आपको बता दूं कि आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। या फिर जब आप लेबर कार्ड को अप्लाई करेंगे तो उसके डिस्क्रिप्शन में वीडियो मिलेगी, वहां से भी आप देख सकते हैं और जान सकते हैं किस प्रकार से स्व घोषणा प्रमाण पत्र को डाउनलोड किया जाता है। तो इसको आपको डाउनलोड करके प्रिंट कर लेना है या प्रिंटर की मदद से खुद ही प्रिंट कर सकते हैं। तो इस फॉर्म को आपको ले लेना है। यहाँ पर आपको मैं की ज-, मैं उसके आगे अपना नाम, उसके बाद पुत्र पुत्री जिसका भी हो अपने हस्बैंड या फादर के नेम यहाँ पर फिलअप करना है, निवास ग्राम और पोस्ट और मोबाइल नंबर, जिला और तहसील जो भी होगा, और उसके बाद में क्या कौन सा कार्य करते हैं, बारह महीनों में कुल कितने दिन आपने कार्य किया उसको फिलअप करना है। नीचे की तरफ में नाम, हस्ताक्षर, पिता पति का नाम और अपना पता और मोबाइल नंबर, इतनी डिटेल्स को आपको फिलअप करना है।
दोस्तों, labour card में लगने वाले यही तीन दस्तावेज हैं, आधार कार्ड, बैंक पासबुक और स्व घोषणा पत्र। तो दोस्तों, इन तीनों को आपको फोटोकॉपी ही करनी है और इन सबको जो आप एक इकट्ठा कर लेते हैं तो जब आप ऑनलाइन करते हैं तो इन्हीं तीनों documents को आपको अपलोड करना होता और साथ में एक फ़ोटो भी होती है जो कि आप फ़ोटो का बैकग्राउंड कलर चेंज कर सकते हैं। बैकग्राउंड कलर चेंज करने के लिए उसका भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वीडियो आपको देखने को मिल जाती है किस प्रकार से उसका बैकग्राउंड चेंज करना है और कैसे भी किस प्रकार से आप उसकी साइज को बढ़ा घटा सकते हैं। जैसे कि जितने केबी में उसको कन्वर्ट करना उतनी केबी में आप उसे कन्वर्ट कर सकते हैं। इसका भी वीडियो जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो कई सारे डिस्क्रिप्शन में आपको वीडियो मिल जाएंगे जो काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो हैं, जो कि आप उसे देख करके काफ़ी सारा जो फीचर्स है, कई सारे जो बेनिफिट्स हैं आप उसको उठा सकते हैं। दोस्तों, labour card apply करते समय ये तीन documents है और साथ ही एक फ़ोटो है। कहने का मतलब ये चारों documents आपके पास होने चाहिए। बाकी जो भी डिटेल्स है आप उसको फिलअप करिए। आप डिस्क्रिप्शन में जो वीडियो दिया गया है उसको देख करके अप्लाई करना आप सीख सकते हैं। दोस्तों, I hope कि वीडियो आपको पसंद आए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करिएगा। दोस्तों, मिलते हैं किसी और नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। इस वीडियो में बस इतना ही। तब तक के लिए जय हिंद, बाय।